नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे आगे के क्या आउटलुक होंगे। किसी ने इस डाउनफॉल का एक्सपेक्ट नहीं करा होगा। मेरे जैसे जो थोड़े बहुत कोई ऐसे लोग रहे होंगे जो रिवर्सल ट्रेड करते हैं, उन्होंने ही पुट के पोजीशन को कैरी करा होगा। हमने देखा कि Nifty लगभग 1800 पॉइंट और bank Nifty लगभग 5000 पॉइंट की गिरावट दिखी, लेकिन हमने पिछले वीडियो में आपको क्या कहा कि जो डाउन ट्रेंड होता है वो टेम्पररी होता है, जो लॉन्ग ट्रेंड होता है वो परमानेंट होता है। बहुत सारे क्वेरी ये आ रहे हैं कि सर क्या portfolio बेच दें, क्या अपने लॉस को मैं बुक कर लूं? तो I don't think so कि यहाँ आपके आपके portfolio को बेचने चाहिए या लॉस को बुक करना चाहिए। हर डाउन ट्रेंड एक अपॉर्चुनिटी है, हर Crash एक अपॉर्चुनिटी है आपको आपके स्टॉक की आपके अपने प्राइस पे एवरेज आउट करने का। ये डाउन ट्रेंड एक टेम्पररी है। जैसा कि अभी देखेंगे तो 290 के आसपास की एनडीए की गौर जो नंबर्स है वो दिख रहे हैं और कांग्रेस लगभग 230-40 के आसपास का नंबर्स दिख रहा है। मिला जुला करके भी जो अभी तक आसार दिख रहे हैं कि एनडीए सरकार बनाएगी और ये डाउन ट्रेंड एक अपॉर्चुनिटी उनके लिए है जो next six month to two year के ड्यूरेशन के लिए देखना चाहते हैं। अगर आपको लगता है कि मैं दो चार पांच दिन के लिए अगर खरीदूं तो थोड़ा कॉशन बरतें, लेकिन अगर आप सिक्स मंथ के होल्डिंग के होराइजन से आप रुक सकते हैं तो ये एक अपॉर्चुनिटी है और बिल्कुल पैनिक नहीं करेंगे। पैनिक में ही लोग मैक्सिमम लॉस लेते हैं। ये डाउन ट्रेंड अगेन मैं कह रहा हूं कि एक अपॉर्चुनिटी है। एक बार मैं चार्ट के थ्रू Nifty bank Nifty की क्या रिकवरी रही, कौन से स्टॉक पोटेंशियल मल्टीबैगर होंगे, उसको समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हमने चार्ट ओपन कर लिया है। अगर नंबर्स देखेंगे तो बीजेपी जो है ये अलायंस व्यू में देखेंगे तो बीजेपी लगभग 295 नंबर्स दिख रहे हैं। एक बार मैं इसको रिफ्रेश कर लूं ताकि आप यहां समझ पाएंगे। देखेंगे तो एनडीए के नंबर 295 के आसपास, इंडिया 230 और अदर्स जो है 18 सीट दिख रहा है। तो आज जो बाजार गिरा, यहां अगर मैं आपको दिखाऊं तो जो Nifty गिरा है, अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पर ही लूं तो Nifty का जो आज डाउनफॉल रहा है, यहां मैं सभी ड्राइंग को हटा देता हूं, इसके ओआई प्रोफाइल को हटा देता हूं और आज Nifty ऊपर के प्राइस से जो लोअर प्राइस दिखा है वो लगभग लगभग 1800 पॉइंट के डाउन ट्रेंड थे। लेकिन इस डाउन ट्रेंड के बाद एक अच्छी खासी रिकवरी लोअर प्राइस से यहां देखेंगे रिकवरी लगभग लगभग 800 पॉइंट की दिखी। हमने आपको पीछे क्या कहा, पीछे अगर हमने आपको ये कहा कि लोअर साइड देखेंगे तो twenty thousand, twenty thousand eight hundred के आसपास का यहाँ देखेंगे तो ये वाला जो लेवल है ये एक डिमांड लेवल जरूर बनते दिखेगा। और अगर आप इन्वेस्टर हैं तो इस जोन में, ये जो पूरा जोन है ये एक अपॉर्चुनिटी है, ये एक ट्रेंड लाइन है। हो सकता है कि यहाँ आए रिट्रेस करे, लेकिन अगर आप इन्वेस्टर हैं तो इस जोन को, ये जो पूरा जोन आपको दिख रहा है ये जोन एक अपॉर्चुनिटी जोन है। इस यहाँ पे आप अपने जो भी स्टॉक आप लेना चाहते हैं जिसके फंडामेंटल्स बेटर दिख रहे हैं उसको आप चाहें तो ले सकते हैं। और ये रिकवरी सेकेंड आवर में एज एक्सपेक्टेड था ही। अभी Nifty का जो मेजर रेजिस्टेंस हमको दिख रहा है वो आप समझिए ट्वेंटी 2400 एक रेजिस्टेंस दिखेगा। हो सकता है यहाँ से रिकवरी ब्रेकडाउन फिर थोड़ा टाइम स्पेंड करे और उसके बाद जब इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा तो हम ऑल टाइम हाई या इसके ऊपर के लेवल्स को एक्सपेक्ट करेंगे। और ये रिकवरी एक्सपेक्टेड थी ही, यहाँ देखेंगे लगभग twenty one thousand two hundred twenty one thousand two hundred के आसपास से रिकवरी ली है और एक शानदार रिकवरी रहा है। अभी ये जो पहला सपोर्ट था 22,400 के ऊपर की डेली क्लोजिंग के बाद ही हम एक बड़े रिवर्सल को लेंगे। ऑप्शन ट्रेड में तो थोड़ा आप बचे हैं, लेकिन अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये एक अपॉर्चुनिटी है। एक बार मैं आपको bank Nifty का दिखाऊं कि bank Nifty में क्या रिकवरी रही है। ये रिकवरी एज एक्सपेक्टेड है, क्योंकि बाजार कभी भी वन साइडेड ट्रेंड नहीं हो सकता है। थोड़े बहुत अप्स एंड डाउन्स तो आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। यहाँ अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पे bank Nifty के डाउन ट्रेंड को दिखाऊं तो ऊपर से लगभग लगभग 4500 पॉइंट के डाउन ट्रेंड रहे और उसके बाद रिकवरी देखेंगे तो लगभग 1200 पॉइंट की रिकवरी भी दिखी। और इस समय जो इसके लिए मेजर रेजिस्टेंस होगा ये एक ट्रेंड लाइन है और ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस 48,200 के ऊपर की जब तक क्लोजिंग नहीं मिले तब तक इनिशिएट लॉन्ग ट्रेड को नहीं लेंगे। हो सकता है यहाँ आए थोड़ा कंसोलिडेट ब्रेकडाउन या टाइम स्पेंड करने के बाद इसको ब्रेकआउट करे तो लॉन्ग के ट्रेड को लेंगे। तो ये रिकवरी तो एक्सपेक्टेशन ही था, इसको लेकर के ज़्यादा परेशान नहीं होंगे। पैनिक में portfolio सेल नहीं करेंगे। ऑप्शन ट्रेडर को थोड़ा जो है कॉशन के साथ ही ट्रेड करने चाहिए। कौन से स्टॉक यहाँ से आउट परफॉर्मिंग होगा, जैसा कि हमने आपको कहा, अगर बीजेपी की मेजोरिटी सीट आती है, क्योंकि बाजार तो एक्सपेक्ट 350 370 कर रहा था, जिसके कारण कल बाजार के आउट परफॉर्मिंग ट्रेंड दिखे, लेकिन यहाँ नंबर्स लेस देन 300 दिख रहे हैं, तो ये ट्रेंड तो एक्सपेक्टेड है ही। और जो 10 परसेंट आठ परसेंट की गिरावट की जा रही थी, वहां यही की जा रही थी कि बीजेपी के नंबर्स अगर 300 के नीचे आए तो उसके पैनिक दिखेंगे। अब इस समय जो परफॉर्मिंग स्टॉक है, हमने क्या कहा, अगर बीजेपी आती है तो defence, PSU, PSU bank, Adani सभी स्टॉक आउट परफॉर्म होंगे और इवन वो कल आउट परफॉर्म करते देखे। लेकिन अगर बीजेपी की नंबर्स कम रही तो कंज्यूमर स्टॉक शॉर्ट टर्म में बेटर करेगा। एक बार मैं यहाँ Nifty के 500 स्टॉक में आए देखें, डाबर, कोलपाल, हिंदुस्तान लीवर, डीमार्ट, मैरिको, ब्रिटानिया, मतलब वही स्टॉक जो एक्सपेक्टेड था वही बेटर करते दिख रहा है। तो इसी ऐसे स्टॉक को अभी शॉर्ट टर्म के लिए आप ध्यान पे रखेंगे, जो कंज्यूमर स्टॉक है, जो एफएमसीजी स्टॉक है। और अगर लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टिव से अगर आपको स्टॉक देखने हो तो रिन्यूएबल स्टॉक को देखें, अमर राजा बैटरी, इरेडा जैसे स्टॉक को आप चाहें तो पकड़ सकते हैं। और उसके साथ ही पीएसयू में थोड़ा इस समय बचेंगे, पीएसयू बैंकिंग के जो फंडामेंटल बेटर दिख रहे हैं उसको आप देख सकते हैं। रिन्यूएबल के अंदर देखें, ईवी के अंदर देखें और आईटी के कुछ स्पेसिफिक स्टॉक को आप देख सकते हैं। इंडिविजुअल स्टॉक के लिस्ट भी मैं आप तक जरूर लेकर के आऊंगा। कुछ स्टॉक जो इस समय मुझे अच्छा लगता है, अमर राजा बैटरी, संवर्धन मदरसन, ये दो स्टॉक अच्छा है, अशोक लेलैंड थोड़ा बहुत अच्छा है, ये सब स्टॉक को नजर पे बना सकते हैं। तो आई डोंट थिंक सो कि ये बड़े डाउनफॉल होंगे।
और कभी भी देखेंगे कि आखिर ये 1400-1500 पॉइंट के डाउन ट्रेंड क्यों दिखते हैं, तो जो प्लेस शेयर होते हैं, जब प्लेस शेयर करते हैं उसके बाद यहाँ मान लीजिए कि ये डाउन ट्रेंड यहाँ तक आया, अब किसी ने किसी शेयर को प्लेस करके, हमने क्या कहता है, हम लोग क्या कहते हैं, अगर एक लाख आपकी कैपेसिटी है तो एक लाख की ही आप होल्डिंग लें, लेकिन जो ओवर बाउट होते हैं, जो ओवर लिवरेज होते हैं, उनका यहाँ एक शेयर कटा, उसके बाद जो लिवरेज वाले शेयर होते हैं वो धीरे धीरे कटने शुरू होते हैं, तो ऐसा फ्री फॉल दिखता है। अब मुझे लगता है कि नेक्स्ट सेवन डेज के लिए बाजार 21,400 और 22,400 ये थाउजेंड पॉइंट्स के रेंज में दिख सकता है, और उसके बाद जो रेंज टूटा वहां से हम बड़े ट्रेंड अप या डाउन ट्रेंड को लेंगे। portfolio बेच दें, ये बिल्कुल गलत निर्णय होगा। portfolio एवरेज करें अगर कोई स्टॉक आपको बेटर दिख रहा है तो। Thank you for watching this video. I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। और एक बार मैं आपके व्यूज जानना चाहूंगा, आपको क्या लगता है कि एनडीए की जो बीजेपी है ये खुद के दम पे क्या 270 को नंबर्स को पार कर पाएगी या नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। बहुत निर्णायक ये समय दिख रहा है, I don't think so कि 270 पार करेगी। तो आपके क्या व्यूज हैं जरूर बताएं। क्या बड़ा क्रैश अभी बाकी है? बड़े क्रैश नहीं, दो चार पाँच सौ पॉइंट, जैसे कि बीस पाँच सौ तक के मैक्सिमम डाउन ट्रेंड मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। आई होप ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा। Thank you for watching this video. मेरे व्यूज को आप एक्यूरेसी को समझने के लिए प्रीमियम टेलीग्राम को फॉलो करें। Thank you.